कुछ दिनों से बहुत लोगों के एसएमएस आ रहे थे, मैंने जीमेल पर भी देखा और फेसबुक पेज पर भी देखा कि कई लोग पूछ रहे थे कि रूस ने वैक्सीन बना ली कोरोना वायरस की, कई लोग पूछ रहे हैं कि अमेरिका ने बना ली, कई लोग चीन की बता रहे हैं, कई लोग भारत की बता रहे हैं। तो आज हम लोग बात कर लेंगे कि वैक्सीन आखिर निर्माण की प्रक्रिया क्या है इसमें, और किस किस सन, मतलब वैक्सीन से तात्पर्य क्या होता है, कितने चरण होते हैं इसके, मतलब कितनी प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है वैक्सीन के निर्माण में को। वैक्सीन निर्माण की प्रक्रिया को देखेंगे और नैदानिक परीक्षण के सामने यानी कि चुनौतियां क्या क्या है इसके सामने, उस पर भी बात कर लेंगे हम लोग। तो अभी आप लोगों से इतना ही कह सकता हूं कि 2021 के पहले तो आप लोग यही मान के चलिए कि 2021 के पहले किसी भी हाल में वैक्सीन नहीं आने वाली है। अगर ट्रायल चलता भी है तो अभी आप सोचिए कि 5 से 7 महीने आराम से लग जाएंगे उस ट्रायल को पूरा होते हुए। तो ये तीन चार दो तीन तीन चरणों में ये गुजरती है और 3 चरणों में ऐसी प्रक्रिया को पूरा होते हुए वैसे तो वैक्सीन को एक सामान्यतः 3 से 4 साल कम से कम लगते हैं, तीन तीन साल तो मिनिमम लग ही जाते हैं। लेकिन इसकी कोरोना महामारी की इसलिए वैक्सीन जल्दी आ जाएगी क्योंकि इससे पूरा विश्व प्रभावित है, तो हर देश अपने अपने तरीके से तरीके से लगा हुआ है। तो अभी तो आपको इतना ही करना है कि अपनी सेफ्टी और अपने परिवार की सेफ्टी खुद रखनी है, और घर से जब भी निकलते हैं, जिस काम से अगर ज़रूरी काम है तभी निकला करिए, और निकलते हैं तो अपनी सेफ्टी बनाकर रखिए, ठीक है, जिससे आप भी सुरक्षित रहेंगे और आपका परिवार भी सुरक्षित रहेगा। क्योंकि आप देख रहे हैं आपके देश में भी जिस तरह से केस बढ़ रहे हैं डेली के, ये हमें आश-, आश्चर्यजनक लगते हैं कि मतलब एक दिन में 40,000 केस आना, 38,000 केस आना बहुत बड़ी बात हो जाती है। अब तो देखा जा रहा है कि आपके ग्रामीण क्षेत्रों में भी कोरोना वायरस के केस देखने को मिलने लगे हैं। तो आप सोचिए कि अगर ग्रामीण क्षेत्रों में तगड़ी तरह से फैल जाते हैं, बहुत बुरी तरह से प्रभावित होंगे हम लोग, क्योंकि वहाँ संभाल पाना भी मुश्किल है। तो इसलिए अभी अपनी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा सेफ्टी हो सकती है अपने बच्चों की अपनी सेफ्टी बनाए रखिए, ठीक है। वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन के प्रसार की प्रारंभिक अवस्था से ही व्यक्तिगत सतर्कता के साथ वैक्सीन को इस महामारी के नियंत्रण हेतु अंतिम विकल्प बनाया जाता रहा है। भारत समेत विश्व के लगभग सभी देश अपने स्तर पर वैक्सीन निर्माण की दिशा में काम कर रहे हैं। हाल ही में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा संचालित एक प्रायोगिक कोरोना वायरस वैक्सीन के शुरुआती परीक्षण के दौरान सैकड़ों लोगों में सुरक्षात्मक प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया में वृद्धि देखने को मिली है। लेसेंट, लेस, लैंसेट सेट जर्नल में प्रकाशित एक शोध के अनुसार वैज्ञानिकों ने अपने परीक्षण में पाया कि यह प्रायोगिक वैक्सीन 18 से 55 वर्ष की आयु के लोगों में एक दोहरी प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया उत्पन्न करेगी।
आप लोगों को सभी को पता होगा कि याद होगा कि डब्ल्यू एच ओ भी कह चुका है, आपकी भारत सरकार ने भी कहा है, आपके प्रधानमंत्री ने भी कहा है कि कोरोना वायरस के साथ हमारी लंबी लड़ाई है, यानी कि ये बहुत जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला है। अभी कहा जा रहा है कि आपका अक्टूबर नवंबर में पीक पर रहेगा, यानी कि सबसे बुरी हालत आपकी अक्टूबर नवंबर में देखने को मिलेगी। और जब तक आप सोचिए कि वैक्सीन नहीं आ जाती है तब तक आपको मुश्किल है। और ये लंबी प्रक्रिया, आप लोग एड्स देखते हैं, एच I V virus आया हुआ है, तो उसकी अभी तक वैक्सीन पूरी तरह से विकसित नहीं हो पाई है। तो अब लेकिन हम लोग उसके साथ जीना सीख चुके हैं, इसलिए अब ज़्यादा समस्याएं देखने को नहीं मिलती हैं। सामान्यतः इस तरह के शुरुआती परीक्षणों का उद्देश्य वैक्सीन की सुरक्षा का मूल्यांकन करना होता है, परंतु इस परीक्षण के दौरान विशेषज्ञ इस बात का भी अध्ययन कर रहे हैं कि यह वैक्सीन किस प्रकार की प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को प्रेरित करती है। परीक्षण में पाया गया है कि किसी व्यक्ति को यह वैक्सीन दिए जाने के बाद उसमें लगभग छप्पन दिनों तक यह मजबूत एंटीबॉडी टी सेल प्रतिरक्षा प्रक्रियाओं को प्रेरित करती है। वैज्ञानिकों के अनुसार ऐसे अनेक प्रमाण मिले हैं कि कोविड नाइन्टीन को नियंत्रित करने में टी सेल और एंटीबॉडी की प्रतिक्रिया क्षमता अत्यधिक महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। और आपने सोना, सोचा होगा, सुना भी होगा कि प्रतिरक्षा यानी कि प्रतिरोध, प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने की बात की जा रही है आपकी, यानी का सीधा सा से मतलब है आपका कि आप ले सकते हैं कि आपकी आर्मी है ये, ठीक है, यहाँ आपकी आर्मी खड़ी हुई, ये पाकिस्तान का बॉर्डर है, यहाँ से आतंकवादी घुसते हैं। अगर आपकी आर्मी शक्तिशाली है तो इन्हें तुरंत मार गिराएगी, समझ रहे हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये कोरोना वायरस पाकिस्तानी आतंकवादी की तरह हो सकते हैं, और जो आपकी प्रतिरोधक क्षमता है ये आर्मी है आपकी, जैसे ही आपके अंदर ये प्रवेश करेगा ये आर्मी इसे मार गिराएगी। तो इसलिए कहा जा रहा है कि प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी, तो इसे ये बना रहेगा वायरस, लेकिन इसका प्रभाव कम देखने को मिलेगा उसके बाद। प्लाज्मा थेरेपी आपने सुना होगा, ये प्लाज्मा का उपयोग करके भी इसे नियंत्रित किया जा रहा है। तो यही इससे भी होता है कि प्रतिरोधक क्षमता प्राप्त हो जाती है प्लाज्मा थेरेपी से भी। वैक्सीन का, वैक्सीन से आपके तात्पर्य क्या है, यानी कि वैक्सीन होता क्या है? किसी संक्रामक संक्रामक बीमारी के विरुद्ध प्रतिरोधात्मक क्षमता विकसित करने के लिए जो दवा, ड्रॉप्स, फिर या इंजेक्शन या फिर किसी अन्य रूप में दी जाती है, उसे टीका कहते हैं। यह क्रिया टीकाकरण कहलाती है। संक्रामक रोगों की रोकथाम के लिए टीकाकरण सर्वाधिक प्रभावी विधि मानी जाती रही। आप लोगों ने छोटे में पोलियो का टीका सुना होगा। तो क्या होता है कि एक बार आपको पोलियो पिला दिया गया है तो आपके अंदर पोलियो की प्रतिरोधक क्षमता प्राप्त हो चुकी है। आगे चलकर जब भी पोलियो होगा तो उसे मार गिराएगा आपके आगे, आ, जो आपके अंदर प्रतिरोधक क्षमता होगी वो।
टीकाकरण व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर शरीर में उत्पन्न होने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने का काम करता है। टीकाकरण स्वास्थ्य निवेश निवेश के सबसे कम लागत वाले प्रभावी उपायों में से एक है। टीकाकरण के लिए जीवन शैली में कोई विशेष परिवर्तन की आवश्यकता नहीं होती है, परंतु कोरोना वायरस के प्रसार के बाद जीवन शैली में विशेष परिवर्तन किए जाने की आवश्यकता को महसूस किया जाने लगा है। अगर हम लोग वैक्सीन निर्माण की प्रक्रिया की बात करें तो किसी भी वैक्सीन को तैयार करने में कई चरण शामिल होते हैं इसमें, यानी कि कई चरणों से ये शामिल होकर गुजरती है, जो शोध एवं अनुसंधान से प्रारंभ होकर विनिर्माण, गुणवत्ता नियंत्रण और वितरण तक आपकी शामिल रहते हैं। वैक्सीन निर्माण के निम्नलिखित चरण होते हैं। क्या होते हैं? निम्नलिखित चरण होते हैं। ये पहला चरण प्री क्लिनिकल, फिर आपका क्लिनिकल डेवलपमेंट, फिर आपकी रेगुलेटरी रिव्यू, अप्रूवल, मैन्युफैक्चरिंग में यानी कि निर्माण, फिर आपकी क्वालिटी कंट्रोल यानी कि उसकी गुणवत्ता है वो अच्छी होनी चाहिए। शोध एवं अगर अन्वेषण की बात करें तो वैक्सीन निर्माण में शोधित यानी कि खोज में वैज्ञानिक प्राकृतिक और कृत्रिम एंटीजन की पहचान करते हैं, जो किसी भी बीमारी की रोकथाम में मदद कर सकता है। एंटीजन की पहचान सुनिश्चित होने के बाद इसका संश्लेषण कर प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को प्रेरित करने का कार्य किया जाता है। इस चरण में रोगाणुओं रोगाणुओं की वृद्धि, उनका संग्रह और उस रोगाणुओं से किसी रिंकिम रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन, ऐसा प्रोटीन जिसे डीएनए तकनीक से बनाया जाता है, का निर्माण करना जैसी प्रक्रियाएं ये शामिल रहती हैं आपकी शोध एवं अन्वेषण में। फिर आपकी दूसरी नैदानिक पूर्व, इसमें देखा जाता है कि इसमें कोशिका संवर्धन प्रणाली का उपयोग किया जाता है और इसका जंतुओं पर परीक्षण किया जाता है। इसमें इससे वैक्सीन की प्रभावकारिता सुनिश्चित होती है। परीक्षण के क्रम में जैसे आप चूहे ले सकते हैं, बंदरगाह ले सक बंदर ले सकते हैं या फिर खरगोश ले सकते हैं। इन्हीं पर शुरू में आप सोचिए कि डायरेक्ट इंसान पर परीक्षण कर दें, ये संभव नहीं रहता है। इसलिए सबसे पहले चूहे लिए जाते हैं या फिर बंदरगाह या खरगोश या फिर कोई अन्य जानवर इसके लिए प्रयोग किया जाता है। इस चरण में वैज्ञानिक इस तथ्य का परीक्षण करना चाहते हैं कि क्या वैक्सीन से जंतु या फिर पौधों में प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न होती है या नहीं। यदि प्रतिरोधी क्षमता उत्पन्न नहीं होती है तो पुनः प्रथम चरण से प्रारंभ करते हैं। यदि प्रतिरोधी क्षमता विकसित हो जाती है तो इसे तृतीय चरण में प्रवेश कर जाते हैं, यानी कि आगे बढ़ जाते हैं। अगर ये भी ट्रायल आपका सही रहता है तो आगे पहुंच जाते हैं। आगे रहता है आपका नैदानिक परीक्षण। इस चरण में वैक्सीन के विकास में सबसे संवेदनशील और अहम होता है, क्योंकि इसमें कोशिका संवर्धन प्रणाली के माध्यम से जंतु या फिर पौधों में उत्पन्न प्रतिरोधी क्षमता का परीक्षण मानव शरीर पर किया जाता है। इस चरण में तीन फेज शामिल होते हैं जो इस प्रकार हैं। याद याद रखिए, पहले आप खोज करेंगे, शोध एवं अन्वेषण, फिर उसके बाद दूसरा परीक्षण करेंगे जो जानवरों पर होगा, जिसमें आपके चूहे शामिल रहते हैं, बंदर या खरगोश। तीसरे परीक्षण में इसमें पहुंचेंगे आप लोग नैदानिक परीक्षण। यहाँ आप लोग मानव के शरीर पर इसका प्रयोग करेंगे। यह यहाँ से भी आपके तीन फेज शामिल हैं, यानी कि यहाँ भी तीन चरण आपके शामिल हैं। इनमें फेज आपका एक, इसमें वैक्सीन का इस्तेमाल लोगों के छोटे समूह यानी कि आप ले सकते हैं कि बीस से अस्सी लोग तक इसमें शामिल किए जा सकते हैं और यह परीक्षण किया जाता है। और वैक्सीन का प्रभाव मानव शरीर पर किस प्रकार से पड़ रहा है, पर्यवेक्षक किस इस अवधि में वैक्सीन की मात्रा व समय का विशेष ध्यान रखा जाता है। जो फेज एक होगा उसमें आपके बीस से अस्सी लोग या सौ लोगों तक ट्रायल किया जाता है, उन पर इसका उपयोग किया जाता है। फिर आप देखेंगे कि फेज टू शामिल रहेगा, इसमें लोगों के किस समूह को वैक्सीन दी जानी है उसमें वृद्धि कर इसे सैकड़ों व्यक्तियों की संख्या तक ले जाया जाता है। इसमें वैक्सीन की मात्रा में परिवर्तन किया जाता है और वैक्सीन की अनुकूल तथा प्रतिकूल प्रभाव उत्पन्न करने की क्षमता का भी विश्लेषण किया जाता है। इसमें इस अवस्था में सभी आयु वर्ग के लोगों को शामिल करने का प्रयास किया जाता है। इसमें औसतन आठ से बारह माह का समय लगता है। देखिए आप समझ रहे हैं, यानी कि एक साल का समय इस फेज में लगता है। तो आप सोचिए कि आसान नहीं होता है, बहुत टाइम लग जाता है। मिनिमम आपके दो ढाई साल किसी भी वैक्सीन को आने में लग जाता है टाइम, और तीन चार साल से कम इतना टाइम आराम से लग जाता है पूरी प्रक्रिया चलते चलते। और आपते यानी कि सभी लोगों तक आते आते तीन साढ़े तीन साल इतना टाइम लग ही जाता है। फेज तीन की बात करें हम लोग, इस अवस्था में कई हजार लोगों के समूह पर वैक्सीन का परीक्षण किया जाता है और यह आकलन करने की कोशिश की जाती है कि वैक्सीन बड़ी संख्या में किस प्रकार प्रभाव उत्पन्न कर रही है। इस अवस्था में वैक्सीन के दीर्घकालिक प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। यह सिद्ध हो जाता है कि परीक्षण के सभी उद्देश्यों को प्राप्त कर लिया गया है तो इसे नियामकीय समीक्षा हेतु आगे बढ़ा दिया जाता है। फिर आपके यहाँ बात करेंगे नियामकीय समीक्षा और अनुमोदन। याद रखिए तीन फेज हो गए आपके अलग से। आगे प्रक्रिया है आपकी। इस अवस्था में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्धारित मानकों के आधार पर ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया यानी कि डी सी जी आई द्वारा वैक्सीन परीक्षण के सभी चरणों की समीक्षा की जाती है। तदुपरांत उस वैक्सीन के निर्माण का अनुमोदन किया जाता है। विनिर्माण और गुणवत्ता नियंत्रण। इस अवस्था में आप देखेंगे कि बेहतर अवसंरचना के साथ वैक्सीन के निर्माण विनिर्माण का कार्य प्रारंभ किया जाता है। वैक्सीन की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए समय समय पर वैज्ञानिकों तथा विनियामक प्राधिकरणों के माध्यम से गुणवत्ता परीक्षण का कार्य किया जाता है, यानी कि बेहतर क्वालिटी रहे इसके लिए भी इसको किया जाता है। तो आप समझ ही सकते हैं कि कितनी बड़ी प्रक्रिया चलती है, खोज से लगाकर इतना टाइम लगता है। तो कोरोना वायरस की जल्दी वैक्सीन आ जाएगी क्योंकि आप समझ रहे हैं, या टीका जल्दी आ जाएगा क्योंकि इस इससे पूरा विश्व प्रभावित है कोरोना वायरस से।
समझ रहे हैं? तो इसलिए जल्दी आपकी, लेकिन फिर भी आप इतना आशा रखिए कि 2021 से पहले कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। 2021 से पहले नहीं आने वाली है, तो अभी तो आपको खुद सेफ्टी रखनी होगी। नैदानिक और परीक्षण की अगर चुनौतियों की हम बात करें, इनके सामने क्या समस्याएं हैं, तो भारत में नैदानिक परीक्षण से संबंधित स्पष्ट व कारगर नीति के अभाव में कई अनियमित अनियमितताएं देखने को मिलती हैं। एक आंकड़े के अनुसार वर्ष 2007 से 2019 के बीच पूरे देश में लगभग 4800 लोगों, 4800 लोगों की मृत्यु मृत्यु नैदानिक परीक्षण के कारण हुई है। भारत में नैदानिक परीक्षण से संबंधित सबसे बड़ी समस्या नियामकीय विफलता है। आय की पूरकता के लिए वॉलंटियर की बड़ी संख्या स्वेच्छा से नैदानिक परीक्षण में भाग लेती है। बेहतर नियामकीय ढांचे के अभाव में वॉलंटियरों के स्वास्थ्य से संबंधित कई महत्वपूर्ण आंकड़े व तथ्यों की उपेक्षा की कर दी जाती है, जो न केवल वॉलंटियर के टीयरों के स्वास्थ्य को जोखिम में डालती है, बल्कि परीक्षण के आंकड़ों पर भी प्रश्न चिन्ह लगाती है। दूसरी समस्या की अगर हम लोग बात करें तो अनैतिक नैदानिक परीक्षण से संबंधित है, जिसमें नकली दवाएं व उपयुक्त उपकरणों की जांच के लिए दवा कंपनी व डॉक्टरों की मिलीभगत से रोगियों और वॉलंटियरों से सच्चाई छुपाई जाती है, जिसका कुप्रभाव लोगों के स्वास्थ्य पर देखने को मिलता है। कई बार आपकी नैदानिक नैदानिक शोध संस्थाओं यानी कि सी आर ओ द्वारा लोगों की वित्तीय आवश्यकताओं और अज्ञानता का लाभ उठाकर उनका शोषण किया जाता है। इस प्रकार की अनियमितताओं से संबंधित कई उदाहरण हाल के वर्षों में प्रकाश में भी आए हैं, यानी कि देखने को मिले हैं। 2009 में एच पी वी टीके के लिए चौबीस हज़ार यानी कि दो चौबीस हज़ार लड़कियों को नामांकित किया गया। बाद में जांच में पता चला कि इनकी झूठी जानकारियां प्रदान की गई थी। तो ये आपकी समस्याएं थी। लास्ट में इतना ही कह सकते हैं कि वैक्सीन निर्माण में अत्यधिक समय लगता है। कोविड नाइन्टीन की विभीषिका को देखते हुए सभी देशों व शोध व अनुसंधान संगठनों को सामूहिक प्रयास करने की आवश्यकता है, ताकि उपलब्ध संसाधनों का सदुपयोग करते हुए जल्दी से जल्दी वैक्सीन का निर्माण किया जा सके। और भारत भी भारत बायोटेक कंपनी द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी कि आई सी एम आर तथा राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान यानी कि एन आई वी के सहयोग से विकसित किया जा रहा है। आगे देखते हैं, जब भी आ जाएगी तो देखते रहेंगे हम लोग, ठीक है। तो अभी इतना ही याद रखिए कि अपना ख्याल रखिए और अपने परिवार का अच्छे से ख्याल रखिए, और इतना याद रखिए कि 2021 के पहले कुछ नहीं आने वाला है। तो 2021 के अभी नवंबर दिसंबर में सबसे बुरी सबसे बुरी स्थिति देखने को मिलेगी, तो उस समय तक अपनी सेफ्टी बनाए रखिए जब तक कि कोई सुरक्षा नहीं होती है आपकी, ठीक है।